हेलो फ्रेंट्स वेलकूं टू मैं चैनल आयम हजोदा यॉर वाचिंग टेक्स ओसम मैं आपके सामने काफी दिनों के बाद आया हूं लेकिन आज की वीडियो भी पहले की तरह काफी एकसाइटिंग और एलफुल होने वाली है क्योंकि जैसे कि आप सब जानते हैं बॉब साफी विज़ा कर रही है। अब स्ट्राइब करना जरूरी है लेकिन वह एपस हमारे वेस का पार्ट है और वे इन बिल्ट हैं जिस व्याइसे हो हम इसली अनिस्ट्राइब कर सकते हैं और आज इस वीडियो के अंदर हम यहीं सीखने वाले हैं कैसे आप उसको अनिस डिफेंट डिफेंट नाम हो सकते हैं लेकिन यह एक ही है तो आपको इसको भी अनिस्ट्रॉल करना जरूरी है क्योंकि यह यह से आपको भी गौंड ऑफ इंडिया ने बैन किया है और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाए ताके में चैनल की हर एक मोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे और अपसे रेगुलर वीडियो आने वाली है और इसके बाद एक और पार्ट वीडियो आने वाली है इसी चीज़ के साथ कॉंटिविशन के अंदर और वो भी आपके लिए काफी हैल्फुल होने वाली है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और वहां पर हमें जाकर फॉलो करना है तो फ्रेंड्स हम आज चुके हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और यहां पर आपको एक टूल की जरुत पड़ेगी और उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा वहां से डाउनलोड कर लें उसको डाउनलोड करने के बाद आपके पास एक zip file आ जाएगी और उसका नाम होगा platform tools आपको उसको extract कर लेना है extract करने के बाद आपके पास एक ऐसा folder आ जाएगा इसको open कर लें और यहां पर आपके पास यह files आ जाएगी और उसके बाद आप यहां पर command prompt में जाएंगे नहीं तो आप start menu में जाके वहां पर cmd type कर सकते ह और आपका command prompt open हो जाएगा और यहां पर friends आपको अपने phone को अपने computer यहां laptop के साथ connect कर लेना है और make sure कि वह MTP mode में हो यहां मैं यह कह सकता हूं जब आ उसको connect करेंगे तो वह आप से पूछेगा charging only यहां फिर transfer तो आपको transfer files पे select कर लेना है और वह MTP mode में एंटर हो जाएग उसके बाद friends आपको यह भी आप make sure कर लें कि आपकी जो developer options हैं और उसके अंदर जो USB debugging options हैं वो आपकी on हो जैसे कि हमने first step के अंदर किया ही है तो इन दोनों options को आपको on करके अपने mobile को connect कर देना है system के साथ और वहां पर transfer files पे select कर देना है और उसके बाद friends आप यहां पे ज options मांगेगा permissions मांगेगा आपको इसको allow कर देना है तो friends आपको जाना है command prompt के अंदर और साथ यह साथ आपको यहां पर उपर click कर देना है और इसको copy कर देना इस path को जब आपको यह सारी files दिखने लग जाए तब इस path को copy कर लें और command prompt के अंदर जाएं मैं इसको थोड़ा बढ़ा कर देता हूँ आपके लिए और यहां पर आप टाइप करेंगे cd space और यहां right click करके paste कर देंगे इस path को जो अभी हमने copy किया है और enter करेंगे और यह इस directory के अंदर enter हो चुका है और यहां से हम command लगाएंगे adb devices और friends में दुबारा बता दूँ कि आपका यहां पर phone already connect रहना चाहिए यह step आपको फोन connect करने के बाद ही करना है तो उसके बाद enter करेंगे तो यहां पर आपका friends आप देख सकते हैं list of devices attached आ रहा है और यहां पर इधर आपकी एक ID आएगी और यहां पर आपकी डिवाइस शो करेगी वह connect है तो यह different different IDs हो सकती है device के अपने ADB ID होती है तो उस हिसाब से connect कर देती है और यहां पराने के बाद friends आप मैं आपको दिखा देता हूं phone के अंदर मेरे phone के अंदर phone manager नाम की एक app है जो के clean master app को redesign किया हुआ है realme ने और इसको आप निकाल सकते हैं और अभी यह मेरे phone के अंदर मौझूद है तो यहां पर मैं type करूंगा ADB shell यह इसकी command है और यहां पर यह मेरी device का नाम आ चुका और इसकी शेल directory के अंदर जा चुका है और friends यहां पर आपको एक command लगानी है अगर आपका MI device है तो आप इस command को लगाएंगे मैंने अगर आपको यह command चाहिए होगी तो friends मैं आपको यह सारी commands provide कर दूंगा तो friends यहां पर आपको इस तरह से अगर आपकी MI device है तो आपको यह वाली command यूज करनी है यह यहां PM से लेके यहां तक अगर आपकी realme यह ओपर device है तो आपको यह command लगानी है और अगर आपके इसके लावा कोई और phone है तो उसका भी मैं आपको बताऊंगा पहले मैं आपको अपने device के साफ से करके दिखाता हूँ मेरा realme device है तो मैं यहां पर टाइप करूंगा pm space uninstall space hyphen k small में है space double hyphen user space zero space com dot coloros dot phone manager क्योंकि मेरे phone के अंदर जो एप का नाम है वो phone manager है clean master ही है तो यहां पर मैं friends आपको लिखा दूँ कि मैं इसको run करने लगा हूँ और जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे phone के अंदर यहां पर phone manager की option available है और मैं इसे अविलेबल है और इसको मैं execute करने लगा हूँ और यहां पर option friends आ चुकी है success और यहां पर आप साथ ही साथ देख सकते हैं यह यहां से delete हो चुकी है यहां से delete हो गई है आपको run time में दिखा रहा हूँ और यहां से delete हो चुकी है अगर आप यहां से manual जाके भी चेक करें यहां पर आपको phone manager नाम की app नहीं दिखेगी यहां पर आपको नहीं दिखेगी और plus आप यहां पर उपर प्लस अगर आप यहां पर उपर जाकर यहां पर manually यहां पर clean करते हैं device को तो यह तब भी आपकी open नहीं हो रही तो इसका मतलब आपका तो इसका मतलब इसने uninstall कर दिया और इसी तरह से friends आप और भी inbuilt apps को uninstall कर सकते हैं बस आपको करना क्या होगा कि आपको यहां से dollar यहां से आपको pm से लेकर आपको यह zero तक command same रखनी और space चाल के आपको यहां पर package का नाम डालना है तो यह package का नाम आपको कैसे find करना है उसके लिए android के अंदर एक app है package manager यह package viewer नाम की एक app आती है आप उस app को install करें और वहां यहां पर आपकी सारी installed apps का जो package name है वहां पर show कर जाता है और वहां से देखने के बाद com.com करके आप यहां पर उसका नाम डाल दें और enter करें तो आपके वह app को यहां से uninstall कर देगा और अगर viewer device की बात करें तो वहां वह भी आपको इस तरह से ही मेरे पास इस time उनका जो inbuilt clean master app का जो package है उसका नाम मेरे पास नहीं है तो मैं यहां पर उसका आपको नहीं available कर पाऊंगा तो friends इस तरह से आप किसी भी app को uninstall कर सकते हैं जो के inbuilt है और uninstall नहीं हो सकती लेकिन friends यह चीज़ आप बड़े ध्यान से करें क्योंकि यह काफी risky हो सकती है कुछ apps OS का part होती है औ तो आपके OS को break कर सकते हैं लेकिन घबराने की जरुवत नहीं है मैं इसी वीडियो का एक part 2 निकालने वाला हूं और उसके अंदर में troubleshooting बताने वाला हूं कि अगर आप किसी step पे कोई गलती कर भी देते हैं तो आप दुबारा से अपने phone को original state पे ला सकते हैं और वो मैं सब्सक्राइब कर सकें और अगर आपको की step के अंदर प्रावलों आए तो मुझे comment section में comment करें या फिर instagram पे DM करें मैं आपका reply ज़लूट करूंगा और मिलते हैं इस वीडियो के part 2 के अंदर एक next वीडियो चो होने वाली हो काफी वह भी helpful होने वाली आपके लिए तो मिलते ह अगली वीडियो के अंदर तब तक के लिए बबाए